सो आ गया है हमारे पास Unix 65 G3 White Tagger का सूज यह मैंने ऑफलाइन स्टोर से लिया है और सूज के साथ साथ सॉक्स भी मैंने फ्री में ले लिया है क्योंकि थोड़ा सेटिंग था हमारा अच्छे से तो टोटल मुझे यह सूज एंड सॉक्स मिलके 10,000 अराउंड कोश्ट मुझे य ऐसा है ओफलाइन लेने से आप साइज चेक कर सकते हो पहन के यहां पर मैं UK 10 साइज यहां पर लिया है नॉर्मली मेरा 11 होता है लेकिन यहां पर 10 साइज में मुझे बहुत कमफर्टबल फील हुआ तो मैंने यहां पर 10 साइज का ही लिया है और यहां पर देख सकते हो में 2023 क यह है ज्यादा लेटिस टॉक नहीं है लेकिन जैसे कि यह बस एक सूज है तो ज्यादा कुछ यहां पर फरक नहीं पड़ेगा सो देखते हैं इसको अन्बॉक्स करके एक बार मैं सूज पहन के देख लिया है इस्टोर में लेकिन दफील अंद कमफॉर्ट बहुत ही मुझे प्यारा लगा यह सूज फर्स्ट लुक में अगर आप यहां पर देखते हो तो आपको यहां पर वाइट टैगर जैसे स्ट्रिप्स यहां पर देखने को मिलता है जो की बहुत अच्छे से कंप्लिमेंट और जस्टिफाय करता है इस थीम को वाइट टैगर योनेक्स 65 G3 सूस जो है यह केंटो मोमोत अच्छा यूस करते थे जो की फॉर्म वर्ल नंबर वन रह चुके हैं में सिंगल कटेगरी में और यहां पर आपको पावर कुशन एंटिस्केड एंकल प्रोटेक्शन जैसे बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर मिल जाते हैं जो की आपको लॉंग सेशन और इंटेंस से जूस करो बहुत अच्छे से यह आपको कॉंप्लिमेंट करेगा एंड आपको कोट में भी बहुत अच्छा स्पोर्टिंग लूग देगा So let's take a closer look on the shoes यहाँ पे आपको पीछे में योनिक्स का ब्रैंडिंग देखने को मिलेगा प्लस 65 G3 जो इसका मोडल नंबर है वो लिखा गया है और एक प्यारा सा योनिक्स का लोगो है और यहाँ पे आप अगर आप देखोगे closely तो कुछ-कुछ जो स्ट्रिप्स हैं वो साइनिंग है जो कि बहुत अच्छा दिखता है बहुत ही अच्छा स्पोर्टिंग लुक देता है आप टच करोगे तो यह आपको पता चल जाएगा कि जो material यहाँ पे यूज किया गया है बहुत ही प्रीमियम है जो कि durability and performance आपको बहुत ही अच्छा जरूर देखने को मिलेगा इस material के साथ आपको पता ही होगा इस shoes के साथ इस theme की same session में आपको मिल जाएंगे Unix 99 series के racket जो की इसको completely match करता है इस strips के साथ यहाँ पे मेरे पास 99 play badminton racket है और इसका strips और badminton का आपका strip आप अच्छे से match करके देख सकते हो यह बहुत ही प्यारा लगता है बात कर लेते हैं इसके comfort and performance के बारे में radial blade design आपको देखने को मिलेगा and power cushion जो की आपको बहुत अच्छा heel support and anti-skid support आपको देगा on the coat और यह जो leather के material यहाँ पे use किया गया है that is going to give you very long durability for this shoes अगर हम इसको compare करेंगे Eclipse G3 या फिर comfort G3 तो भी आपको यहाँ पे बहुत सारे अच्छे अच्छे material प्लस design point देखने को मिलेंगे जो की definitely आपको support करेंगे long sessions and आपका injury prevention के लिए जैसे की यहाँ पे मैं अगर आपको दिखा हूँ इसका जो inner sole है इसका जो design है वो भी बहुत ही अच्छा है that is lightweight plus going to give you a waving design यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो की आपको support करेगा anti-skid के लिए इसके साथ साथ अगर आप इसका inner material भी देखोगे इसका tongue attached है lower part of the feet के साथ जो की आपके tongue को एक particular position में fix करके रखता है that is going to help you not to worry about the tongue position while playing long sessions finally let's go for testing it on the court हम आ गया है badminton court में और यह हमारा पहला session होगा इस shoes के साथ कराइब I was born to be free I was born to be free I was born to be free झाल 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 यहाँ दैटाय so guys game and this is the time to tell you guys ki my experience Tao Yunus 65 G3 this is the first time I am wearing these shoes लेकिन जो मेरा experience था बहुत ही अच्छा था लंजिस करने की time, jump करके land करने की time definitely मैं वो cushion feel कर रहा था in my heel plus in the midsole area and definitely going forward this is definitely going to help me to attend good number of heavy sessions so definitely अगर आप योनेक्स ब्रैंड में top of the line, एक हायर साइड में बजेट में अगर आप एक अच्छा प्यरप शूस देख रहे हों definitely you can try this out and thank you so much for watching this video, give this video a good thumbs up, thank you